हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम class 4th की NCERT की English की बुक marigold का nasruddin's aim chapter पढ़ेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें, जिससे आपको आने वाले प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो शुरू करते हैं। तो ये Chapter है nasruddin's aim. नसरुद्दीन का एम, एम कहते हैं लक्ष्य को। One day Nasruddin was chatting with his friends. One day एक दिन नसरुद्दीन अपने दोस्तों के साथ चैटिंग, चैटिंग कहते हैं बात करने को, बातचीत करना। एक दिन नसरुद्दीन अपने दोस्तों के साथ बातें कर रहा था। He began to boast. Boast कहते हैं डींग मारने को। उसने डींग मारना शुरू किया। No one can match my skill in archery. No one कोई भी नहीं, कैन कर सकता है, मैच मुकाबला, मैच यानी कि मुकाबला, माई स्किल मेरी कुशलता का, in archery. Archery you know किसे कहते हैं? तीरंदाजी को, यानी कि जो धनुष बाण चलाते हैं उसे हम आर्चरी कहते हैं। उसने डींगे मारना शुरू किया कि कोई भी मेरा तीरंदाजी में मेरी कुशलता का मुकाबला नहीं कर सकता। I string the bow, take an aim and shoot an arrow. अब वो क्या कहता है? I string the bow, बो कहते हैं धनुष को, मैं धनुष को खींचता हूँ, टेक एन एम और एक एम निशाना बनाता हूँ, निशाना साधता हूँ, एंड शूट एन एरो और तीर छोड़ देता हूँ, यानी कि तीर को शूट कर देता हूँ। उस the arrow is sure to hit bang on the target. अब वो कहता है ये साउंड करते हुए कि श्योर निश्चय ही जो एरो है तीर, वो अपने टारगेट यानी लक्ष्य को हिट होता है। अब आगे क्या होता है? Hearing this, hear you know, hear means होता है सुनना। हियरिंग दिस यह सुनकर, one of his friends immediately brought a bow and some arrows. यह सुनकर उसका एक दोस्त, वन ऑफ हिज फ्रेंड्स उसका एक दोस्त, इमीडिएटली तुरंत, ब्रॉट, यहाँ पर ब्रॉट जो है वो ब्रिंग का पास्ट टेंस है, ब्रिंग की पास्ट फॉर्म है, ब्रॉट यानी कि लाया, अ बो एक धनुष, एंड सम एरोज और कुछ तीर। यह सुनकर उसका एक दोस्त तुरंत ही कुछ तीर और एक धनुष लाया। Giving them to Nasruddin he said, giving them to Nasruddin उन्हें नसरुद्दीन को देते हुए, ही सेड उसने कहा, here Nasruddin take this bow and arrows. अब वो कहता है कि हियर यहाँ नसरुद्दीन ये धनुष लो और इन एरोज को लो, इन तीरों को लो। Then pointing towards a target he said, pointing towards a target एक टारगेट एक लक्ष्य की तरफ टूवर्ड्स कहते हैं की ओर, यानी कि की तरफ, पॉइंटिंग इशारा करते हुए, एक टारगेट की ओर इशारा करते हुए, ही सेड उसने कहा, एम एट दैट टारगेट, कि उस टारगेट पर निशाना लगाओ, एंड शूट एन एरो, और एक एरो जो है शूट करो, यानी कि तीर वहां पर छोड़ो। नसरुद्दीन हेल्ड द बो, अब नसरुद्दीन ने held the bow in his hands, held यानी पकड़ा, द बो धनुष को, इन हिज हैंड्स अपने हाथों में। नसरुद्दीन ने धनुष को अपने हाथों में पकड़ लिया। स्टंग इट, स्टंग यानी कि इसे खींचा, aimed at the target, target लक्ष्य पर, एम्ड निशाना साधा, एंड शूट एन एरो, और एक तीर को शूट कर दिया यानी कि छोड़ दिया। अब इस तरीके से साउंड करते हुए the arrow didn't hit the target, क्या हुआ, जो एरो था तीर अपने टारगेट पर नहीं हिट हुआ, यानी कि लक्ष्य पर नहीं लगा। Instead it fell down somewhere in the middle, instead it बल्कि इसके बजाय, इंस्टेड इट का मतलब हुआ कि इसके बजाय, फेल डाउन गिर गया, समवेयर कहीं पर, इन द मिडिल बीच में। एरो जो है अपने टारगेट को नहीं हिट हुआ, बल्कि इसके बजाय वो बीच में ही कहीं गिर गया। हा हा हा, हिज फ्रेंड्स स्टार्टेड लाफिंग, उसके दोस्तों ने हंसना शुरू कर दिया। ये देखकर जब उसका निशाना नहीं लगा तो उसके दोस्तों ने हंसना शुरू कर दिया। दे सेड, उन्होंने कहा, हे अरे Nasruddin, is this your best aim, कि क्या ये तुम्हारा सबसे अच्छा एम था, निशाना था। ओ no, not at all, said Nasruddin. तो इस पर नसरुद्दीन ने कहा नहीं नहीं, अरे नहीं, नॉट एट ऑल बिल्कुल भी नहीं। डिफेंडिंग हिमसेल्फ, डिफेंडिंग डिफेंड कहते हैं बचाव करना, हिमसेल्फ स्वयं का, अपना बचाव करते हुए उसने कहा बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल नहीं, ये मेरा निशाना नहीं था। This was not my aim, ये मेरा निशाना नहीं था, ये मेरा लक्ष्य नहीं था। इट वॉज आज़ाद एम, अब वो क्या कह देता है कि ये तो आज़ाद का एम था, उसका लक्ष्य था। I just showed you how the Azad shoots an arrow. अब वो क्या कहता है कि मैं तो केवल तुम्हें शोड, मैंने तो तुम्हें ये बताया कि कैसे आज़ाद एरो को शूट करता है, किस तरीके से तीर छोड़ता है। Saying this Nasruddin picked up another arrow. Saying this, say means होता है कहना, तो यहाँ पर सेइंग दिस का मीनिंग है यह कहते हुए नसरुद्दीन ने पिक्ड उठा लिया, पिक्ड अप ऊपर उठा लिया, अनदर एरो, अनदर यानी कि दूसरा एरो तीर।
यह कहते हुए नसरुद्दीन ने दूसरा एरो ऊपर उठा लिया, यानी कि छोड़ने के लिए दोबारा से एक और एरो उठा लिया। Once again he strung the bow, aimed at the target and shoot the arrow. फिर से उसने वंस अगेन दोबारा एक बार फिर ही स्ट्रंग द बो, उसने धनुष को ताना, एम्ड एट द टारगेट अपने लक्ष्य पर निशाना साधा, एंड शूट द एरो और तीर को छोड़ दिया। This time the arrow fell a little further than where it had fallen before. This time इस बार, arrow fell a little further, little थोड़ा, फर्दर कहते हैं आगे को, जो तीर था वो थोड़ा आगे गिर गया। देन वेयर किसकी अपेक्षा, where it had fallen before जहां पर ये पहले गिरा था उससे बस थोड़ा सा आगे गिर गया। अब क्या हुआ, but it certainly didn't hit the target. लेकिन क्या हुआ, सर्टेनली और निश्चित रूप से, डिडंट हिट नहीं हिट हुआ, द टारगेट टारगेट को, लक्ष्य को, और निश्चित रूप से ये लक्ष्य को हिट नहीं हुआ। दे आस्क्ड नसरुद्दीन, उन्होंने नसरुद्दीन से कहा, and this must be how you shoot an arrow. अब वो कहते हैं और निश्चय ही ये वो होगा कि किस तरीके से तुम एरो को शूट करते हो, कि किस तरीके से तुम अपना निशाना साधते हो। ऑफ कोर्स नॉट, अब नसरुद्दीन फिर से कहता है, of course not argued Nasruddin. Nasruddin ने तर्क दिया, वास्तव में बिल्कुल भी नहीं, ये मेरा निशाना नहीं था। Even this aim was not mine. अब वो कहता है कि यह एम भी मेरा नहीं था, ये जो लक्ष्य था ये भी मेरा नहीं था। It was the chief guard's aim. अब वो फिर से क्या कह देता है कि ये तो जो चीफ गार्ड है उसका एम था। Now somebody remarked well. Now अब की बार क्या होता है कि किसी ने रिमार्क कर दिया, टिप्पणी की, यानी कि उस पर ताना कसा कि वेल अच्छा ठीक है। Now who's next on the list. अब वो कह देता है कि अब ये बताओ कि तुम्हारी लिस्ट में अब अगला कौन है। Hearing this all the friends burst out laughing. Hearing this ये सुनकर सभी दोस्त ठहाका मारकर हंसने लगे। Nasruddin didn't say a word. Nasruddin ने डिडंट से नहीं कहा, अ वर्ड एक भी शब्द। अब क्या हुआ, उसे अपनी इंसल्ट फील हुई। अब नसरुद्दीन वहां खड़ा था, उसके सभी दोस्त जोर जोर से हंसने लगे, तो नसरुद्दीन ने उस समय एक भी शब्द नहीं कहा। He quietly picked up one more arrow. उसने क्या किया, ही क्वाइटली, क्वाइटली यानी बिल्कुल चुपचाप, पिक्ड अप उठाया, वन मोर एरो एक और तीर। उसने चुपचाप एक और तीर उठाया एंड अगेन और दोबारा एंड दिस टाइम्स और इस बार Nasruddin was really lucky. Nasruddin जो है वो वास्तव में भाग्यशाली था, लकी था। The arrow hit bang on the target, कि जो तीर था वो अपने लक्ष्य पर जा लगा, यानी कि उसका तीर जो था वो टारगेट पर लग गया। वो बहुत ही भाग्यशाली था। तो आप देख सकते हैं ये टारगेट है, यहाँ पर बीच में जो है उसका एरो जो है हिट हो जाता है। Everybody stared at Nasruddin, everybody सभी जो है स्टेयर्ड घूरने लगे, यानी कि टकटकी बांधकर देखने लगे एट नसरुद्दीन, नसरुद्दीन को। सभी नसरुद्दीन को कांस्टेंट रूप से देखने लगे टकटकी लगाकर। Their mouths agape in amazement, उनके मुंह जो है आश्चर्य से खुले रह गए, अगेप खुले रह गए, देयर माउथ्स उनके मुंह। Before anyone could say anything Nasruddin said triumphantly, इससे पहले कि कोई, बिफोर एनीवन कुड से, कि इससे पहले कि कोई कुछ कह पाता, नसरुद्दीन ने बहुत ही तेज आवाज में कहा, डिड यू सी दैट, कि क्या तुमने यह देखा, इट वॉज माई एम, कि ये मेरा लक्ष्य था। जब उसका निशाना एम पर हिट हो गया तो उसने बहुत ही तेज आवाज में गर्व से कहा कि क्या तुमने ये देखा कि ये मेरा निशाना था। तो ये स्टोरी थी। इसमें नए वर्ड्स आए हैं कुछ, तो आप देखेंगे न्यू वर्ड्स हैं। चैटिंग, चैटिंग यू नो बात करना। आर्चरी तीरंदाजी को कहते हैं, धनुष बाण चलाने को आर्चरी कहते हैं। स्ट्रिंग, स्ट्रिंग कहते हैं डोर या धागे को। बैंग टकराना, लगना। टारगेट लक्ष्य। डिफेंडिंग का मीनिंग होता है बचाव करना, अपना बचाव करना। अमेजमेंट आश्चर्य में। ट्रम्फेंटली विजयी होकर। तो ये न्यू वर्ड्स थे जो आपके इस चैप्टर में आए, तो आपने नए वर्ड भी सीखे होंगे और आपको स्टोरी बहुत अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। If you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.